Hello Moongfali viewers, actress Hina Khan की ज़िंदगी में परेशानियां खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही हैं। पहले उनकी ज़िंदगी में ब्रेस्ट कैंसर ने दस्तक दी, जिसके इलाज के लिए उन्हें chemotherapy लेनी पड़ी और अपने लंबे बालों की कुर्बानी देनी पड़ी। उसके बाद उनसे नफरत करने वाले लोगों ने उनकी इस बीमारी को उनके द्वारा हज के दौरान की गई बेहयाई का कारण बताते हुए उन्हें सोशल मीडिया पर ट्रोल किया। जब ये ट्रोलर्स शांत हुए तो social media influencer Puneet Superstar ने उनकी इस बीमारी को पब्लिसिटी स्टंट बताते हुए hina के सोशल मीडिया अकाउंट पर फॉलोअर्स बढ़ाने के लिए किया गया एक ड्रामा बता दिया। लेकिन अब उनके बुरे वक्त की इस कहानी में कामयाबी भी उनका साथ छोड़ती नजर आ रही है। सुनने में आ रहा है कि hina की बीमारी की खबर पब्लिक होने के बाद से उनके अपकमिंग प्रोजेक्ट्स पर भी इसका असर देखने लगा है। Hina Khan Disney plus Hotstar की एक वेब सीरीज रापचिक रीटा में नजर आने वाली थी। बताया जा रहा है कि ये एक female centric court room drama series थी, जिसे hina khan के करियर के लिए काफी अहम बताया जा रहा था, क्योंकि इसमें hina khan पहली बार वकील के रोल में नजर आने वाली थी और इस सीरीज में जो कोर्ट केसेस लिए गए हैं उन केसेस को hina khan बहुत ही ट्रिकी वे में सॉल्व करती हुई नजर आने वाली थी। लेकिन जैसे ही रापचिक रीटा के मेकर्स को hina khan के ब्रेस्ट कैंसर का पता चला, वैसे ही उन्होंने सीरीज से hina को ड्रॉप करने का मन बना लिया। बी टाउन से मिले इस अपडेट के मुताबिक hina khan को रापचिक रीटा से ड्रॉप करने के बाद मेकर्स ने ये रोल बॉलीवुड एक्ट्रेस अदा शर्मा को ऑफर किया है। हालांकि अभी एक्ट्रेस अदा शर्मा या मेकर्स ने इस पर कोई भी ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं दिया है, लेकिन इस खबर के बाहर आने के बाद से ही hina के फ्रेंड्स को खासा निराशा हुई है। उनका मानना है कि इस तरह इस बुरे वक्त में hina को फिल्म से बाहर निकालना सही बात नहीं है, लेकिन बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो ये डिसीजन मेकर्स के लिए भी काफी मुश्किल रहा होगा। आपका क्या मानना है इस पूरे इंसिडेंट पर, आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। Thank you for watching Moongfali Talkies. You are always welcome to share your feedbacks and suggestions.